दोस्तों, आप बहुत ही परेशान हैं बिजली बिल से। आपके खेतों में मोटर चल रही है लेकिन आप बिजली बिल से परेशान हैं। अब बिजली बिल से परेशान है तो आपने एक निर्णय लिया है कि सोलर पंप लगा दे। जैसे आप सोलर व्यापारी के पास जाते हैं तो सोलर व्यापारी कहते हैं जो आपके पहले मोटर लगी हुई है उस मोटर को आपको चेंज करना पड़ेगा, यानी कि जो पहले ऐसी मोटर लगी हुई है उसको डीसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा या फिर डीसी मोटर वहां पर लगाना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा। लेकिन आज के वीडियो में आपको वह चीज बताने वाला हूं मैं जिसमें डीसी मोटर नहीं लगाकर आप जो पहले से मोटर लगी हुई है एसी पंप, उसी एसी पंप को आप सोलर पर चला सकते हैं। तो सबसे पहले तो देख लेते हैं अपन कि किस किस प्रकार की मोटर सोलर पर चल सकती है। वैसे तो ज़्यादातर लोग चलाते हैं डीसी, जो डायरेक्ट करंट वाली मोटर होती है, और दूसरी हाइब्रिड मोटर, जैसा कि मैंने आपको वीडियो भी बना के दिया है, मेरे खेत पे लगी हुई है शक्ति का जो सोलर पंप है उसमें एक ड्राइव लगी हुई है, वो एसी भी चला सकता है और डीसी भी चला सकता है। लेकिन अब बात करते हैं अपन जो एसी मोटर है उसको अपन कैसे चला सकते हैं, क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले तो आपके पास तो मोटर तो पहले से ही है, जैसे सीआरआई की है, टेक्समो की है, किसी की भी है, किसी भी कंपनी की। लेकिन जो हाई रेटिंग वाली जो मोटर है ना, वो सोलर पर ज़्यादा सक्सेस रहती है। जो कम रेटिंग वाली जो मोटर है वो सोलर पर कम सक्सेस रहती है। जो पहले से जैसे सीआरआई की मोटर है, हाई रेटिंग वाली मोटर है, तो उस पर अगर आप सोलर लगा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो आपके पास मोटर, केबल, पाइप वगैरह सब कुछ है। अब आपको सिर्फ चाहिए सोलर पैनल, स्ट्रक्चर और एक और डिवाइस चाहिए जो है VFD। ये VFD क्या है सबसे पहले ये समझते हैं। VFD का मतलब होता है वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव। अब इसका काम क्या है सबसे पहले इधर देखते हैं। जैसे पहले जो लगी हुई आपकी मोटर पंप है उसमें क्या होता है, ग्रिड से चलता है, वो बराबर आरपीएम पे चलती रहती है मोटर। लेकिन सोलर पर जब आप इसको इंस्टॉल कर रहे हैं तो सोलर पर क्या होगा, जैसे धूप कम हुई तो उसके क्या हो गया, आरपीएम कम हो जाएंगे। जैसे आरपीएम कम होंगे तो आपकी मोटर जल सकती है। इसके लिए आपको क्या लगाना है, एक VFD। VFD का काम होता है जो आरपीएम है उसको कब्जे में रखना। जैसे बिजली कम बन रही है तो आरपीएम कम बना देगा, बिजली ज्यादा बन रही है तो ज्यादा बना देगा। आप उसको सेट भी कर सकते हैं कि इतने आरपीएम से इतने आरपीएम के बीच में बनना चाहिए, तो वो उसके हिसाब से वेरिएबल रहती है। और उसके साथ में वोल्टेज को भी वेरिएबल करता है। ये वोल्टेज कितने ज्यादा आ रहे हैं कितने कम हो रहे हैं उसके हिसाब से पंप मोटर को रन करता है। अब VFD कितने लगानी, क्या लगानी, वो लास्ट में मैं बताऊंगा और प्राइस भी लास्ट में बताऊंगा, वीडियो को अंत तक देखना। अब आपको क्या करना है, सोलर पैनल लेने हैं, साथ में स्ट्रक्चर लेना है और VFD लेना है। जैसा कि मैंने आटा चक्की के लिए वीडियो में बताया था कि VFD किस प्रकार लगाना क्या है। आटा चक्की में क्या VFD को अपन खुला लगा सकते हैं, लेकिन जो सोलर पंप है जो खेतों में लगाते हैं वहां पर क्या बारिश की दिक्कत रहती है, काफी दिक्कत रहती है, इसलिए उसको बॉक्स में लगाना पड़ता है। अब जो आटा चक्की के लिए खुली VFD है उससे थोड़ा सा खर्चा यहाँ पर बढ़ जाता है, क्योंकि जो बॉक्स लगा रहे हैं अपन उस बॉक्स के लिए आपको खर्चा थोड़ा सा बढ़ जाता है। ये चार से पाँच हजार का खर्चा होता है। जो बॉक्स लग जाता है, बॉक्स में अलग से स्विच लग जाते हैं, वो सारी यहाँ पर समस्या दूर हो जाती है। अब जैसे आपने अगर नई मोटर खरीद रहे हैं तो नई मोटर खरीद रहे हैं तो आपको अच्छी रेटिंग वाली खरीदनी है। अच्छी रेटिंग वाली मोटर हमेशा सोलर पंप पर पानी अच्छा देती है, यानी कि डिस्चार्ज अच्छा होता है वहां पर। जो पुरानी मोटर है, जो रेटिंग वाली कम है, उसमें वही दिक्कत रहती है, पानी का फ्लो कम रहता है। तो आप यानी कि आसानी से चला सकते हैं। आप कुछ बात कर लेते हैं प्राइस की, कि इस सिस्टम का पूरा प्राइस कितना लगेगा और VFD का कितना लगेगा और अलग-अलग क्या प्राइस है, वो सब कुछ। Required solar PV module and VFD in submersible, जो पहले से Submersible लगा हुआ है उसमें आपको क्या-क्या चाहिए, कितना चाहिए और प्राइस क्या है वो देखते हैं अपन। सबसे पहले तीन एचपी की बात करते हैं। VFD तीन एचपी, VFD की प्राइस सत्रह हजार रुपये, पैनल दस, तीन सौ तीस वाट के और यहाँ पर प्राइस बयासी हजार पाँच सौ रुपये और टोटल खर्चा एक लाख पच्चीस हजार रुपये का। फिर पाँच एचपी की बात करते हैं तो VFD पाँच एचपी प्राइस तेईस हजार रुपये और जो पैनल है वो सोलह पैनल लगेंगे तीन सौ तीस वाट के और खर्चा आता है एक लाख बत्तीस हजार रुपये का पैनल का और टोटल खर्चा आता है दो लाख का। यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, तीन एचपी और पाँच एचपी के लिए जो VFD है वो सिंगल फेस में नहीं लेनी है आपको, थ्री फेस में ही लेनी है आपको। उसके बाद में बात करते हैं साढ़े सात एचपी के, साढ़े सात एचपी के लिए साढ़े सात एचपी की VFD नहीं है, आपको यहाँ पर दस एचपी का VFD लेना है और इसकी प्राइस लगभग आपको चौंतीस से पैंतीस हजार रुपये, पैनल आपको छत्तीस लगाना है तीन सौ तीस वाट के और पीवी की जो प्राइस होगी पीवी मॉड्यूल की वो दो लाख सत्तानवे हजार रुपये, टोटल खर्चा आएगा चार लाख दस हजार का। सेम एज दस एचपी के लिए भी यही है, आपको चार लाख दस हजार रुपये तक का खर्चा इसमें भी रहता है। VFD भी दस एचपी की ही इसमें लगानी है। फाइनल अगर बारह एचपी की बात करते हैं तो बारह एचपी के लिए VFD लगानी है आपको पंद्रह एचपी, यहाँ पर बारह की नहीं पंद्रह की लगानी है आपको। प्राइस लगभग उनचालीस से चालीस हजार रुपये, पैनल चवालीस पैनल लेने हैं और यहाँ पर पैनल का जो खर्चा होगा तीन लाख तिरसठ हजार रुपये और टोटल खर्चा पाँच लाख। यानी कि मैं समरी बता दूं आपको, तीन एचपी का अगर आपके पास Submersible लगा हुआ है तो एक लाख पच्चीस हजार का खर्चा लगेगा, पाँच एचपी के लिए दो लाख का, साढ़े सात एचपी के लिए चार लाख दस हजार का, दस एचपी के लिए चार लाख दस हजार का और बारह एचपी के लिए पाँच लाख का खर्चा है। ये एक एवरेज खर्चा है, इसमें कम ज़्यादा भी हो सकता है। मैंने पीवी मॉड्यूल का जो प्राइस रखा है इसमें पच्चीस रुपये पर वाट के हिसाब से रखा है। आपको अगर मार्केट में बाईस रुपये मिल जाए, तेईस रुपये मिल जाए तो खर्चा कम हो जाता है। जहाँ पर VFD है उसका भी एक एवरेजन खर्चा है, आपको अलग-अलग कंपनी की अलग-अलग प्राइस में VFD मिल जाती है। यहाँ पर VFD की वारंटी की बात करते हैं तो एक साल मिलती है और पैनल की वारंटी की बात करते हैं तो यहाँ पर पच्चीस साल तक की वारंटी है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में ही बेल आइकन दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।